हाय एवरीवन, मैं अश्विन। उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। शॉर्ट वीडियोस की सीरीज के सेशन नंबर 15 में मैं आज आप सभी को डिफरेंस बताऊंगा between roll out and roll back. आइए सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहली बात कि Roll out और Roll back ये दोनों ही फ्रेजेस हैं। क्या है सर? ये फ्रेजेस हैं और एक दूसरे के जस्ट ऑपोजिट हैं। कैसे, आइए पढ़ते हैं। ये देखिए, जो फ्रेज है Roll out, Roll out का मतलब होता है किसी फरमान को जारी करना, किसी रूल को, किसी लॉ को ऑफिशियली स्टेट कर देना, उसे लॉन्च कर देना, उसे एनफोर्स करना, इंप्लीमेंट कर देना। और Roll back का मतलब होता है उसी कानून को, उसी लॉ को, उसी रूल को जो इशू किया गया था उसे वापस ले लेना। तो Roll out का क्या मीनिंग हुआ? किसी कानून को लागू कर देना। और Roll back का क्या मीनिंग हुआ? उसी कानून को वापस लेना। मैं आपको एक प्रैक्टिकल या यूं कहिए लाइव एग्जांपल बताता हूं। हमारे देश में अभी डेढ़ दो साल पहले की बात है, किसानों से संबंधित तीन नियमों को लागू किया गया था। तो जब उन तीन नियमों को लागू किया गया था बाय मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर, तो that was the roll out of those rules. और फिर जब किसानों ने, देश भर के किसानों ने उसका विरोध किया अपने अपने तरीके से, तो फिर गवर्नमेंट को ना चाहते हुए भी उन नियमों को वापस लेना पड़ा। That was the roll back of those rules. मैं आपको एक प्रैक्टिकल से बताता हूं। ये देखिए, ये एक पेपर है और ये ऐसे रोल के फॉर्म में है। आप वेज रोल खाते होंगे, आप वैसे समझ लीजिए। अब इसको ना ऐसे ऐसे Roll out किया गया, ऐसे ऐसे, ये देखिए Roll out में कर रहा हूँ, ये Roll out कर रहा। अब इसमें एक फरमान है, एक आदेश है। मैं राजा का मंत्री हूं और इसे पढ़ रहा हूं और कह रहा हूं कि अब से आप सभी लोगों पर ये नया कर्ज लागू होगा, अब से आप सभी को इन नियमों को पालन करना पड़ेगा। तो जब इस पेपर को Roll out किया गया, तभी तो इस पेपर में जो इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई थी, जो फरमान, जो आदेश लिखा हुआ था, उसको पढ़ के मैंने सुनाया। तो इसको कहते हैं Roll out करना। फिर सामने जो ऑडियंस इसे सुन रही थी वो गुस्सा गई और उसने ईंटें पत्थर फेंकने शुरू किए। तो मैंने फटाफट क्या किया, ऐसे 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 इसको Roll back कर लिया और मैं भाग गया। तो Roll out करने का मतलब है किसी कानून को ऐसे Roll out किया, लागू कर दिया, और Roll back करने का मतलब है उसे ऐसे Roll back कर लिया और ठंडे बस्ते में डाल लिया। तो ये Roll out और Roll back का मीनिंग हो गया। टू ऑफिशियली स्टेट और इंट्रोड्यूस अ न्यू रूल और लॉ।
Roll back तो विड्रॉ एन ऑर्डर इशूड, वो ऑर्डर जिसे इशू किया गया हो उसे विड्रॉ करना। विड्रॉ करने का मतलब होता है सर जी वापस लेना। क्या मतलब होता है? वापस लेना। आइए दो एग्जाम्पल्स हैं, मैं उन्हें भी आपको समझा देता हूं। इन दो एग्जाम्पल्स में आपको यहां पर फिल करना है कहां पे Roll out होना चाहिए, कहां पर Roll back होना चाहिए। Have a look, first sentence को रीड करिए। The government is planning, the government is planning to space है a new policy guidelines for those who prefer working from their homes. सरकार ऐसे लोग जो घर से काम करना पसंद करते हैं, प्रेफर करते हैं, ऐसे लोगों के लिए सरकार प्लान कर रही है। क्या प्लान कर रही है? कि वो एक नई पॉलिसी को, अब नई पॉलिसी को गवर्नमेंट प्लान करेगी कि लेकर आए ना, लॉन्च करे एक तरीके से। तो गवर्नमेंट प्लान कर रही है कि एक नई पॉलिसी को लॉन्च करने को। तो फिर यहां पर आपको क्या इस्तेमाल करना चाहिए? Roll out इस्तेमाल करना चाहिए। क्या लिखना चाहिए सर जी? Roll out. फिर क्या लिखा है? अगला एग्जाम्पल रीड करिए। The government had to, sir had to का इस्तेमाल आप तब करते हैं जब कंपल्शन की बात हो, बाध्यता की बात हो। The government had to its order making every citizen bear new and increased rate of tax when it faced strong public ire. Sir ire का मतलब होता है गुस्सा, जिसको आप एंगर बोल सकते हैं, रैथ बोल सकते हैं, या विरोध अगर आप कहें तो आप इसे ऑपोजिशन भी कह सकते हैं। ठीक, पब्लिक आयर मतलब लोगों का गुस्सा। जब सरकार को लोगों का गुस्सा झेलना पड़ा तो सरकार ने जो ऑर्डर इशू किया था जिसमें हर एक सिटीजन को नए और बढ़े हुए रेट ऑफ टैक्स को बेयर करना था, मतलब बर्दाश्त करना था, उसे पे करना था। तो सरकार को जब लोगों का भारी गुस्सा झेलना पड़ा तो गवर्नमेंट को क्या करना पड़ा होगा? गवर्नमेंट को उस ऑर्डर को विड्रॉ करना पड़ा होगा, उसे Roll back करना पड़ा होगा, Roll back करना पड़ा। मुझे उम्मीद है आप सभी को आज का ये शॉर्ट वीडियो का सेशन जरूर पसंद आया होगा, जिसमें मैंने आपको Roll out और Roll back ये दो फ्रेजेस बताई। Thank you so much, bye bye, take care.